नमस्कार दोस्तों आज हम अनेलसिस करेंगे एक और कुंडली का और ये हैं 27 येर्ज ओल्ड फीमेर और इनके कुछ कुछ क्वेश्चन्स है आई ये देखते हैं कि उनकी कुंडली हमें क्या बताती है शवन नशत्र के दूसरे जरण में इनका जनम हुआ है और देखिए करकलगन की कुंडली है करकलगन यानी चंद्रमा इसका स्वामी है और चंद्रमा बैठे है अपने लगन से सात्वे घर में बैठे है ये चीज हमें देखती है और सात्मे गुरु के साथ बैठे है गुरु यहां पर नीचराशी के हो रहे है अब देखे कुंडली में देखने वाली बात ये इनके कुछ questions हैं कि एक तो संतान सुख कब मिलेगा इनको कुछ ऐसी problem है medical issues है जिसकी वज़े से संतान होने में दिक्कत हो रही है और इटका कहना ये है कि जीवन में आगे पैसी की और तरक्की क्या दिखती है इनके जीवन में घर परिवार की तरक्की के बारे में भी questions है कि भाई की तरक्की कब होगी देवर की तरक्की कब होगी इस प्रकार की भी उनके questions है जो कि हम इनी की कुंडली से देख के हम बताएंगे अब देखे कुंडली में सबसे पहले जब हम देखते हैं कि संतान की problem क्यों हो रही है संतान की problem की बात करें तो देखे संतान का कारक है पाचवा गर पंचम भाव संतान का कारक होता है और यह देखे यहाँ पर यह मंगल की राशी और मंगल बैठे है राहू के साथ राहू मयावी ग्रे है राहू खुद सिर अलग धड़ अलग तो वो चीजों में disturbance create करता है disturbance create करता है और यहाँ पर देखे अंगल राहू का अंगारक योग भी बन रहा है यह क्या हो रहा है कि जो संतान ऐसे लोगों को होने में दिक्कते होती हैं परिशानिया होती है और साथ ही साथ संतान में देरी देखना संतान नहीं होना संतान नहीं बनना यह problem आती है medical issues होते हैं ऐसे लोगों को अब एक तो यह चीज़ है इसका उपाए मैं इनको बताऊंगी जिससे कि यह problem से relief पाएं यहाँ पर देखे इनके कुड़ी में चंद्रमा साथ ए घर में बैठे हैं तो अपने घर परिवार की चिंता करना जैसे इनके प्रेशन भी अपने देखे थे कि देवर की नौकरी और तरक्की के बारे में कुश्चन करना अपने भाई की नौकरी और तरक्की के बारे में कुश्चन करना तो यह चीज़ घर परिवार की चिंता वाली लेडिस सबसे सुसराल में मिल जुलके रहना यह सारी चीज़े हमें दिखती है तो एक तो यह चीज़ है फिर अब बात करते हैं दूसरा भाव दूसरा भाव का स्वामी है सूर्य सूर्य की बात करें तो सूर्य बैठे हैं यहाँ पर अश्टब भाव में तो और सीधा सूर्य की साथवी जिष्टी आ रही है ऐसे में क्या होता है इनसान जो है एक अच्छे गुणी घर परिवार में जनम लेता है एक उतना की एक संसकारी परिवार एक अपनी मान रुत्मे वारे परिवार में जनम मिलता है इनसान को अब यहाँ पर कुंडली में देखे, मंगल हमने देखा और राहू, तीसरे भाव का स्वामी जो है, तीसरे भाव का स्वामी बुद्ध, यहाँ पर अस्तो होके बैठा है, यहाँ पर कुंडली में देखे, बुद्ध अस्तो होके बैठा है, शुक्र अस्तो होके बैठा है, औ तो यह क्या होता है, परिशानी दिक्कते खड़ी करता है, ऐसे मैं कभी-कभी confidence लूज कर जाना, परिशानी दिक्कते, समझ नहीं आ रहा है, मैं क्या करूँ, इस तरह की problem देखना, शुक्र जो है, यह देखिए यहां पर चतुरत भाव का स्वामी है, और उससे पहले बुद् बुद्ध का बुद्धा दित्य योग भी बन रहा है, बुद्ध वले ही अस्त है, लेकिन सूर्य बुद्ध का बुद्धा दित्य योग बना रहा है, क्योंकि सूर्य और बुद्ध आपस में मित्र है, और बुद्ध का अस्त होने पर भी उसका फल बिलता है, बुद्धा career growth का भी स्वामी शुक्र ही यहां पर देखता है लेकिन वो अस्त है तो क्या होता है जीवन में हर चीज एक hurdles के बाद struggle के बाद चीजों का आना रुक-रुक के चीजें मिलना जैसे शादी हुई तो संतान में समय देखना पड़ रहा है संतान में देनी देखनी पड़ रही है प्रावलम देखनी पड़ रही है यह चीज का प्रावलम इनको देना पड़ रहा है शुक्र कहीना कहीं खुश्यों का कारक है और अगर देखा जाता है तो वो चीज का प्रावलम देखने को मिल रहा है अब यहां पर अगर हम देखें तो ये पज्जम भाव के हमने मंगल के बारे में बात की और मंगल देखे दस्ब भाव का स्वामी भी है तो ये चीज है ये क्या होता है कि जिसे कहीं न कहीं अगर हम बात करें तो ये घर परिवार से दूरी घर परिवार से एक डिस्टेंस मेंटेंड करवा देना वो भी भाव की राशी गुरू और नवम भाव की राशी गुरू लेकिन नीच भाव के स्वामी नीच भाव में बैठे नीच राशी में बैठे नीच राशी में बैठे यहां पर गुरू चदर का गजकेसरी योग बन रहा है अगर उनकी कुणली में देखें तो यह देखें यह ले कुछ इस तरह है कि चीज़े भी कई बार देखने को मिलती है और या किसी बड़े जने से कष्ट इनको देखने को मिलता है वो चीज का प्रॉब्लम छटे भाव का सवामी सब तमभाव में आके बैठना तो यह अपने से दूसरे भाव में बैठ रहा है तो ऐसे में क्या होता ह कि जीवन में और नवमभाव का सवामी भी है तो जीवन में कभी कभी क्या होता है कि थोड़ा सा दूसरों द्वारा दूसरों दुश्मनों को परास्त करने के लिए बड़ी महनत करनी पर जाती है प्यार से समझदारी से चीज़ों को टैगल करने में एक्सपर्ट होते हैं लेकिन फिर भी लोग इनका जीद उखाने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं चंद्रमा का लगन है तो इनका जीवन में भी इतना खुछ करूँ इसके बावजूद मुझे भी लोग मेरा जीद उखाने से पीछे नहीं हटते हैं ऐसे कुछ experiences होते होंगे अब दीखिए देखे तो अपने से दूसरे बाव में बैठे हैं लेकिन फिर भी आदमी को डिले परिशानी देख रहे हैं केतु का यहां बैठना देखिए राहू यहां बैठे केतु यहां बैठे तो क्या होता है ऐसे लोग ना जो जो भगवान के स्थाल है तीर्थ स्थाल उनकी कुंडली में जैसे कि हमने एक तो एक प्रॉब्लम के बारे में देखा ग्रहों की स्थिती के बारे में भी देखेंगे अब जैसा मंगल है मंगल की दुष्टी अगर हम बात करें चौथी दुष्टी साथवी और आठवी ये क्या हो रहा है कि इस तरह की दुष्टियां जो होती है तो मंगल जो है वो कही ना कही तिकत परिशानी खड़ी करता है जैसे कि यह देखें यह च्छटे भाव के लिए तो अच्छा है मंगल च्छटे भाव में पराक्रमी बना रहा है इनको और इनको पराक्रमी बना कि जैसे हिम्मत में हिम्मत नहीं आ रहूंगी इस तरह की चीजें कहीं नहीं थोड़ा सा पिता को कश्ट भी देता है पिता को कश्ट देना या पिता को जैसे की समझाना पापा ऐसे नहीं ऐसे नहीं इस तरह की चीजें भी हिम्मत य गदिखेंगे ये दसवा भाव जीष दसवा भाव जीवन में यह बहुत कुछ करने की इच्छा रख न बहुत कुछ कर जाना tarry की बात को मैं कुछ चाहते हो fins कि इस करने गुरु अला की नीच राशी के हैं फिर भी गुरु की दुष्टी की बात करेंगे तो पंचम दुष्टी, सब्टम दुष्टी और नवम दुष्टी गुरु की तो अगर बात करें तो यह देखी यहां पर जीवन में अपने सुखों को देखें सुखों में थोड़ा सा इसके बाद चीजों का आना, यह हमें देखता है, लगन पर भी दुष्टी आ रही है, मन अंदर से दुखी होना, कैसे करूं, क्या करूं, कोई मुझे कोई समझाने वाला नहीं है, कोई गाइड करने वाला नहीं है, जीवन में ऐसा फील आना, और यहां पर लेकिन फिर भी यह देखे, यह गुडू का दुष्टी यहां पर भी आ रहा है, तो कई वाई पराक्रम भी टूटता है, कॉंफिदेंस लो हो जाना, यह चीज का प्रॉलम फेसे नहीं ह०ुश्टी का इस अब यह देखे, इस पर अगर बात करें तो, अगन शनी की दुष्टी की बात करें अपने विरीम को फुलफिल करना, यह चीज़ दिखती है, है यहाँ पर आरही है, मंगल तो चीज़ों का उगर भोगना है, उत्रफटी पार के सपुर्ण का गर, अगर मंगल है यह मंध हो जाना विरीर को दिखती है, और अगर बात करती है, दस्वी से की दिख थी, चार-पाथ-छे-स-साथ-आएट-नो-दस ये देखी, ये अब छटे भाव का स्वामी जो है छटे भाव का दुष्मनों का स्वामी सीधा यहां पर ये ये जो है यहां पर अगर बात करें तो छटे भाव पर भी दुश्टी डाल रही है इनसे कोई लड़के जीत नहीं सकता, इनके भले ही एमोशनल है, सबकी चिंता करती है, लोग इनने पसंद करें न करें, लेकिन उसके बावजूद भी कोई इनसे जीत नहीं पाएगा, सबको प्यार से पुछकार के अपने तरीके से, एक कहते हैं ना कि चीजों को हैंडल करना मैनेज करना, वकू भी जानते हैं ऐसे लोग, ये सारी चीज़ें हमें देखती हैं, अब देखें, यहां पर पहले नमाज शाट की और चलेंगे, नमाज शाट में बात करेंगे, तो नमाज शाट में ये देखें, शनी चतृतबाव में है, मंगल की राशी में, चंद्रमा उच्च राशी का है चंद्रमा उच्च राशी का लगनेश उच्च राशी का हमेशा इनको सपोर्ट करता रहेगा चंद्रमा में बहुत पावर है इनके यहां पर बात करेंगे बुद्ध देखे बुद्ध जो हमने पराकरम का ग्रह देखा था वहां पर लेकिन जो है ये बुद्ध अपनी नीच राशी में बुद्ध कमजोर है बुद्ध से लिटेड उपाई भी मैं इनको बताऊंगी अब ये देखे यहां पर सूर्य उच्च का है सूर्य देखे कहीं न कहीं सूर्य उच्च का है कभी कभी पिता को बल भी देता है नेम फिर्म सक्सेस भी मना के देता है ये सारी चीज़ें बना के दे रहा है ये बहुत ही बड़ी अग्रह सूर्य का उच्च होना ये देखी क्या होता है सरकार से लाब मिलता है या परिवार में कोई सरकारी नौकरी वाला हो इस तरह की चीज़े होती है या पिता का किसी उची पोस्ट पे होना इस तरह की चीज़े है या खुद अपना नेम फिम बनाना ये सूरे इनको बहुत बल दे रहा है तो अपनी संस और इनके देवर और भाई के question का भी answer लेके चलेंगे चलेंगे चलेंज चार्ड की बात करेंगे देखिए चलेंज चार्ड लगन चार्ड की तरह सिमिलर होता है लेकिन यहां पर क्या होता है कि थोड़े सी घ्रह सारक जाते हैं अब बुद्ध, सूर और बुद्ध यहां पर आ गए, अब बुद्ध यहां पर नीचर आशी में इसमें दिखता है, तो क्या होगा कि बुद्ध की स्ट्रेंथ कमजोर है, यह देखे, पराकरम का भाव, यहां का इधर का भाव, तो यह कमजोर हो रहे है, पराकरम कमजोर हो ज इनको प्रदान करता रहेगा बाकी ग्रह से मिलर हैं तो कोई दिक्कत परिशानी की बात नहीं है अब दिखिए बात करेंगे देवर की जैसे देवर की बात करें तो पती का घर हो गया यह और पती का भाई देखिए पती का भाई हो गया तीसरा भाव पती के घर से अगर हम चल बढ़ेंगे आगे तीस्रा भाव, आ गया बढ़ेंगे तीस्रा भाव देवर का भाव कि अगे आगे पर हम देखें तो शनी से हैं यहां पर तो की काम सेक्ट रहु exist क हौता कि सप्दूर के थे हौना कां में का सक सब्सक्राइब देख़ें दान करें किसी गरीब आदमी के मदद करें तो इनकी नौखरी जल से जल लग सकती है इनका देवर की बात करें तो देवर की जो काम की बात है देवर की अगर हम देखें तो यहां से देवर का भाव अगर हम देखें और देवर की करियर की बात करें नेरायन भगवान को पांच बेसन के लड़ों का भोग लगाएं ऐसा पांच गुरुवार करें इनको बहुत लाब मिलेगा इनके देवर को यह उपाए करना चाहिए अब देखें यहां पर इनका कोशन है कि भाई की नोकरी कब तक लेगी या उसको बिसनस कर लेना चाहिए भाई की बात करें तो इनकी एक उंडली है यह देखें भाई तीसरा भाव भाई का भाव है तो अगर भाई की बात करें तो ये देखें बुद्ध तो ये बुद्ध जो है ये वेपार कराता है बुद्ध की बात करें तो ये वेपार कराता है ऐसे लोग वेपारिक बुद्धी होती है उनको नौफरी करके वेपार करना चाहिए वह जादा इनके लिए अच्छा रहेग और अगर हम बात करें दस्वे भाव की यहां से भी, सात्वा, आठवा, नौवा, दस्वा, यह देखें, बुद्ध की राशी ही आ रही है दस्वे भाव में, तो करियर के छेत्र में बिजनस ही सूटेबल रहेगा उनके लिए, अब बात करते हैं, इनके खुद की कुडली में गोचर की, कि गोचर घ्रे क्या कहते हैं, अब जैसे गुरू की बात करें, गुरू इससे में गोचर में यहां आएवे हैं, गुरू गोचर में यहां आएवे हैं, तो यह देखिए, पंचम, एक, दो, तीन, चार, पांच, पंचम दिस्ट्री यहां हैं, सप्तम दिस्ट्री कि जो स्थिती है इनको थोड़ा सा वेट करना पर सकता है अभी दशाओं पर भी जाएंगे तोड़ा वेट करना पर सकता है लेकिन एक योग आ रहा है इनको थोड़ा सा जैसे हो तरह मेडिकल इशूस हैं लेकिन कुछ अच्छे ट्रीटमेंट से इनको लेंगे ये चीज़ हमें दिखती है ग्रैस जीवन में भी थोड़ा सा चीज़ें बेटरमेंट की ओर जाएंगी ये सारी चीज़ें हमें दिखती है एक इनके कॉश्चन था कि ससूर के साथ रिष्टे कैसे रहेंगे देखे ससूर के साथ रिष्टे की बात करें तो ये पती का गर हो गया पती का घर से नवम भाव देखें तो पिता का कारक होता है साथ आठ नो ये देखें ये ये देखें ये बुद्ध बुद्ध अगेन इनका जो मैंने बताया था चले चार्ट में नीच राशी का देगा था नमाई में नीच राशी का देगा था इसी कारण देखा है पर हम इन्हें रेमेडी बताएंगे इनको बुद्वार की रेमेडी करनी चाहिए इनको बुद्वार के दिन हरी मूं की दाल का दान करना चाहिए हरी मूं की दाल जो होती है उसका दान करें हरी मूं की दाल का साबुत हरी मूं का उससे राहू की भी रेमेडी होगी यह राह समय तक करें जब तक चीजे सोट आउट ना हो इन्हें लंबे समय तक हर बुद्वार हरी मुंकी दाल का दान करना पड़ेगा तो यह रेमेडी इनके लिए बेनिफीशल रहेगी अब दूसरी चीज इनका कॉशन था कि पिता की तब तक ठीक रहेगी पिता की तब की बात करें नीच राशीत के नहीं अस्त ग्रह बेट है और गुरू भी जो है यह नीच राशी के तो दिककत परिशानी के दे रहे है तो उसके लिए मैं इनको सेज़ेस्ट करूँगी कि मैं इनको ऑни vision करें बहुत लाब मिलेगा अब यहां पर अगर हम देखें तो हमने गोचर में गुरु देखा, शनी देखा इस तरह के सब घ्रह देखें हमने अब आते हैं इनकी और चीजों पर देखें मंगल यहाँ वक्री है इसलिए फल में दिक्कत आ रही है मंगल वक्री है तो यह क्या है देर से फल देना ऐसा नहीं है फल डिनाइड नहीं है लेकिन फल में समय लगेगा फिर बुद्ध इनका अस्त है शुक्र इनका अस्त है तो यह क्या होता है पिछले जरम से भी carry forward करके चीज़ां आती है बुद्ध बताता है कि आप चीजों का ज दिले देखना यह चीज का प्रॉलम है अब देखिए अश्टकवर का चार्ट पर आते हैं यहां पर और पता चलता है कि जीवन में हर घर क्या कहता है इनका कुंडली के बारा घर है वो क्या कहते है ऐसा नहीं चीज है कोई चीज बिलकुल काम नहीं बनेगा बच्चे की दि नमबर लगन से शुरू करेंगे यहां पर लगन अपने आप में काफी मजबूत लेडी है 33 नमबर है 28 नमबर से उपर जितने भी नमबर होते वह सब बहुत बड़े होते हैं अब देखिए पारवारी कुल में परिशानी दिख रही है अब तीसरा भाव 26 नमबर है पराक्र चौथा भाव सुख का भाव जीवन में हर तरह की सुख लगजरी इनके मिलेगी शुकर भले ही आसता है लेकिन फिर भी सुख इनको जरूर मिलेगा अब यह देखिए पंचब भाव 36 नमबर है संतान जरूर मिलेगी यह यह है अलाकि राव का अपने प्रकोब देखा रेमे जजबे से अपने और तरीकों से दुख्मनों को भी परास्टर कर लेते हैं या कई बार मामा का सपोर्ट बड़ा जवर दस्त होता है ऐसा भी देखा जाता है मामा पक्ष का कोई सपोर्ट आना है मामा पक्ष से जड़ाव होना यहाँ पर यह देखे ग्रैस जीवन में अश्टम भाव के नमबर कम ही ठीक रहते हैं अश्टम भाव रहसों का भाव है कई बार लॉसिस का भी भाव देखा जाता है तो यह चीज 18 नमबर ही ठीक है अब यह देखे नौम भाव पिता का कारक यह देखे पिता की तब्यक्त में दिख रहा है अब यह देखे आगे अ गयारवे भाव, इंकम का भाव, घर परिवार की इंकम सुक्षानती, 28 नमर ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया है, बारवे भाव में 32, इंकम तो अच्छी है, लेकिन उसके बाद खर्चे बहुत हो रहे हैं, अंशंड खर्चे होना, जैसे अब इनको मेडिकल प्रॉलम है तो उसमें अन्नैसेसरी खर्चे बढ़ना, अन्नैसेसरी इलाज में पैसा पानी की तरह बहना, घर परिवार की जिम्मेदारियों में बहना, वो सारी चीज़ों का प्रॉलम भी देखने को मिल रहा है, लेकिन फिर भी मैंने उपाय बताऊंगी, जिससे इनके जीवन में बड़ी प्रॉलम ही होती है, राहु की माधशा में चीज़े, राहु तीसरे भाव में बैठा है, इच्चा पूर्दी कराता है, लेकिन राहु की आदत होती है, वो चीजों का नुफसान भी करता है, अब देखे, संथा नुत्पती की ग्रह के साथ बैठके परिशान कर रह तो अभी थोड़ा इनको बेठ करना चाहिए, तोड़ा सा वेठ कर रहाए गए चीजे लेकिन राहु में सूर रहे, सूरे इनका मजबूत है, तो यह संथान यह दे सकता है, तो इनको बड़ जाएगा, तब इनको संथान का सुके मिलेगा, संथा से लेटेर जो इनको उपा है तो वो बेड़िकल प्रॉब्लम इनकी सॉल्व होगी तो वो चीज हमें दिखती है अब देखिए यहां पर मुंताराशी यहां बैठी पंचमबा में मार्च दोजार चौबश से लेके मार्च 25 तक तो यहां पर चीजें बैठ्रमेंट की और इशारा कर रही हैं यह दिखे संतान सुक के लिए भी सपोर्ट कर रहा है संतान सुक के लिए सपोर्ट इनको मिल रहा है जैसे आगे आने वाले समय में इनको इस टाइम पीरिज में संतान से ल लगेगा ठीक है और जो है देखा जाए तो शुक्र बैठे एस्टमभाब में मंगल भी बैठे है मंगल उच्छे राशी में तो देखे वहां पर हमने देखा था बच्चे का कारक है तो यह सपोर्ट करेगा चीजों पर सूरे की बात करें यहां पर सूरे बुद्ध का बुद को जासे चीजों को कि घर परिवार में बी अच्छी देख रही है तो शनी इपनी राशी में जिणे से और लाक बिले ओवरॉल देखें तो समय अच्छा बीतेगा, चीजों में सुधार होगा, जैसे होता ना की ग्रोथ की और चीजों जाती है, चीजों में सुधार, जो काम रुके में, कामों की रुकावट दूर होना, यह सारी चीजों दिखने हैं, पिताब माई के पक्ष में भी और सुस्रा साड़े साथी चल लेती, देखें साड़े साथी, बतला साड़े साथ साल, धाई साल, देखें क्या होता है, चंदरमा जब बैठा होता है, शनी जो है, चंदरमा से एक घर पहले, एक घर बात, धाई, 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 इसलिए साड़े साथी, साथ साल बोलते हैं, तो चंदरम लिए पर लूवर्ट की छै साल, सारे चैसाल निकल चुके हैं, अब तो इनकी 2025 मार्च में, 25 मार्च में इनकी साड़े साती खतम हो जाएगी, तो इनके जीवन में तब तक काफी चीज़्ों में सुधार हो चुका होगा, लेकि साड़े साथी खराब नहीं होती साड़े साथी हर एक के जीवन में आती है और होता क्या है कि साड़े साथी आपे बहुत कुछ सिखाती है शर्शनी एक टीचर की तरह सिखाते है जैसे होता ना कि स्कूल में एक बड़े ऐसी टीचर होती है जो बहुत डाट मारके सिखाती है तो वह में कभी नहीं अच्छी लगती लेकिन उनका सिखाया है वह हम जिंदिगी पर याद रखते हैं वो गलती हम दुबारा नहीं करते हैं यही शनी की खासियत है तो शनी ने आपको बहुत कुछ सिखाया है बहुत कुछ आपने सीखा शनी से और आप यह ग्यान जिंदिगी पर चलाओगे आपको गलती है दुबारा नहीं करोगे शनी की एखास बात होती है शनी कोई लेता ही नहीं है कि खाली लेना ही लेना जानता देता भी है जैसी अब ये समय उनकी साड़े साथी कतम होने वाली है तो ये शनी उनको बहुत कुछ देके जाएगा जैसे मैंने का इनको एक अच्छा डॉक्टर मिलेगा इलाज मिलेगा और ये ठीक हो के जीवन में चीचों का सुख उठा पाएंगी तो संतान सुख भी है जीवन में लेकिन थोड़ा सा डेले हमें दिखा और इलाज की और उपाई की इनको जरुवत है तो वो भी इनको समय समय रहते मिलेगा और काफी दो संतानों का सुख इनके जीवन में अच्छा कासा हमें दिखता है तो चलिए हम इश्वर से प्रात्ना करेंगे कि जीवन में खूब खुश यहां है खूब राइस करें और इनके सुसराल वर्माई के पक्ष में खूब रद्धी हो और जीवन में खुद भी काफी खुश रहां जो कोई दुख परिशानी हो दूर हो तो यह था इनका कुंडली अनालेसिस धन्यवाद